हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि देख पा रहे हैं, ये verna की hyundai की verna है, दो हज़ार बारह का मॉडल है, fluidic verna है, डीजल कार है। तो आज मैं इसका डैशबोर्ड खोलने जा रहा हूँ। डैशबोर्ड क्यों खोलने जा रहा हूँ? क्योंकि इसका इवापोरेटर कॉइल यानी कूलिंग कॉइल लीकेज हो गया है, इसके वजह से कूलिंग नहीं हो रही है, अंदर गैस पूरा निकल चुका है, तो इस वजह से कूलिंग नहीं हो रही। तो इसके वजह से जब मैं इसमें नाइट्रोजन का प्रेशर मारा तो अंदर से यानी इवापोरेटर कॉइल लीक हो चुका है। तो इस वजह से मैं इसका डैशबोर्ड खोलने जा रहा हूं। तो डैशबोर्ड खोलने के लिए क्या क्या खोलना पड़ेगा मेरे को, तो वो सब चीज़ें मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं। तो हेलो दोस्तों, आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलो फिर मैं सबसे पहले बैटरी की वायर बाहर से खोल देता हूँ, उसके बाद ये सब खोलना स्टार्ट करूँगा। तो चलो सबसे पहले बैटरी की वायर निकाल देता हूँ। जैसा कि देख पा रहे बैटरी की वायर निकल चुकी है। तो सबसे पहले मैं इसका कंसोल बॉक्स को खोलना स्टार्ट करूंगा। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, दस नंबर दो अंदर दिया है और साइड में क्लिप रहेगी, यहाँ एक क्लिप इस साइड दिया है, एक क्लिप इस साइड दिया है। तो दोनों क्लिप निकालता हूँ और कंसोल बॉक्स खोल के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। ये देख पा रहे हैं, ये दोनों दस नंबर खोल दिया हूँ मैं और दोनों साइड का क्लिप निकाल दिया हूँ। तो उसके बाद आपको ये वाला गियर का जो ये रहता है ये खोलना पड़ेगा। उसके बाद इसको ईजिली खींचेंगे, जैसा कि देख पा रहे हैं निकल गया। अब मैं इसको पीछे होल्ड कर देता हूँ, पूरा निकल चुका है मेरा सेटअप। तो इसको पीछे होल्ड करके फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ का सेटअप निकाल दिया हूँ मैं। अब इसको खोलने के लिए एक दस नंबर यहाँ दिया है और उसके बाद उधर रहेगा क्लिप दिया है, जैसा कि देख पा रहे हैं ये वाली क्लिप। तो ये दोनों क्लिप दो साइड दिया है और ये दस नंबर खोल के फिर मैं आगे आपको दिखाता हूँ। और ये वाला सेटअप बॉक्स पहले ये निकलेगा ऊपर वाला, उसके बाद ये निकलेगा। तो चलो निकालता हूँ फिर आगे आपको दिखाता हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ का दस नंबर मैं खोल दिया हूँ और ये साइड का दोनों क्लिप निकाल दिया हूँ। सबसे पहले आपको इसको निकालना पड़ेगा, ये इसको निकालने के लिए सबसे तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ का दस नंबर खोल दिया हूँ और दोनों साइड का क्लिप मैं निकाल दिया हूँ दोनों बाजू का। और इसको निकालना पड़ेगा आपको, यहाँ से इसको और कटाएंगे डालेंगे तो ये निकल जाएगा। उसके बाद दस नंबर दिया और रहेगा, जैसा कि देख पा रहे हैं ये दोस्तों दस नंबर दिया, ये दस, दोनों दस नंबर खोलेंगे तो ये इजीली बाहर आ जाएगा। तो चलो फिर मैं खोलता हूँ, खोल के बाहर निकलता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं दोनों दस नंबर खोल दिया हूँ और ये दोनों सॉकेट निकाल दिया हूँ, एक जो कि लाइटर का है और एक सॉकेट है अपना यू एस बी का, ऑक्स का, आईपॉड का। तो चलो फिर ये खींचेंगे, जैसा कि देख पा रहे हैं ये भी निकल चुका है अपना। तो अब मेरे को करना क्या है, गियर बॉक्स को खोलना है। गियर बॉक्स के चार बारह नंबर दिया रहेगा, दो तीन चार। तो खोल के मैं इसको पलटी मारता हूँ, क्योंकि पलटी इससे मारता हूँ ताकि जगह मिल जाए। चलो फिर इसको खोल के मैं पलटी मार के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली मैं गियर बॉक्स को खोल के पलटी मार दिया हूँ और यहाँ रहेगी एक दस नंबर, देख पा रहे खोल दिया हूँ। और ये मॉड्यूल की सॉकेट यानी एयर बैग मॉड्यूल की सॉकेट जो है वो खोलना पड़ेगा। उसके बाद ये वाला अर्थिंग का वायर रहेगा, ये वाली दस नंबर ये खोलना पड़ेगा। उसके बाद मैं इधर आ जाता हूँ, इधर दो दस नंबर खोलना पड़ेगा और ये फाइबर मैं लेके आगे लेता हूँ। फिर आगे आपको छोटा मोटा जो खोलना पड़ता है, क्या खोलना पड़ेगा, ये वाला पैनल खोलना पड़ेगा अपने को और उस साइड का पैनल खोलना पड़ेगा। ग्लो बॉक्स को खोल के मैं बाहर ले लूँगा ताकि काम करने के लिए ईजी रहे। तो ये छोटा मोटा खोल देता हूँ, खोल के फिर आगे आपको बताऊँगा। वीडियो के खोलने के बाद वीडियो के साथ बताऊँगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलो फिर मैं खोलता हूँ, फिर आगे आपको बताता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली डैशबोर्ड खुल चुकी है अपनी। अंदर से जो कुछ भी खोलने का रहता है मैं सब खोल दिया हूँ। तो क्या क्या खोला हूँ वो सब चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये गियर बॉक्स खोल के तो पलटी मार दिया हूँ, वो दिखा दिया हूँ। ये दोनों सॉकेट निकालना पड़ेगा आपको। उसके बाद ये रही ये वाली सॉकेट निकालना पड़ेगा आपको, जो कि डैशबोर्ड के अंदर से आई है, यहाँ रहती है। उसके बाद यहाँ देख रहे हैं जो एक दस नंबर यहाँ रहेगा और एक दस नंबर यहाँ रहेगा कंट्रोल यूनिट को, यूनिट की सपोर्ट के लिए। उसके बाद इस साइड का पैनल खोल दिया हूँ। उसके बाद इस साइड ये वाला पैनल खोल दिया हूँ और यहाँ रहेगी दस नंबर दो, एक ये, एक ये और एक रही तीन। ये तीनों खोल दिया हूँ इस साइड का। इस साइड का फाइनली सब खुल चुका है मेरा। तो अब मैं इस साइड आपको लेके जाता हूँ। इस साइड चार दिया रहेगा, ये सॉरी तीन दिया रहेगा, एक दस नंबर यहाँ और बारह नंबर यहाँ रहेगा। उसके बाद इतनी सारी सॉकेट खोलना पड़ेगा आपको, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्यूज बॉक्स का सॉकेट है ये, ये सब सॉकेट खोलना पड़ेगा। ये बोनेट की केबल खोल के नीचे ले लिया हूँ मैं। उसके बाद स्टीयरिंग कॉलम को खोल, स्टीयरिंग का जो यहाँ ज्वाइंट रहता है यूनिवर्सल ज्वाइंट, ये वाली ज्वाइंट को मैं स्टीयरिंग को लॉक करके यहाँ से ये बारह नंबर बोल्ट खोल के निकाल दिया हूँ। बाकी और कुछ खोलने की ज़रूरत है नहीं। अब मेरा डैशबोर्ड बाहर आ जाएगा, लेकिन बट अभी भी डैशबोर्ड हिल नहीं रही है। क्यों नहीं क्यों नहीं हिल रही? क्योंकि बाहर से इसको दिया हुआ रहता है। तो चलो बाहर से मेरे को वाइपर वाइपर मोटर मोटर तो खोलने की ज़रूरत नहीं है, कॉल पैनल, उसके बाद वाइपर का दोनों ब्लेड खोलना पड़ेगा। खोल के फिर मैं आगे दिखाता हूँ कि बाहर क्या क्या खोलना पड़ रहा है। तो चलो फिर बाहर चलते हैं अपन। तो जैसा कि देख पा रहे हैं कॉल पैनल मैं खोल दिया हूँ और यहाँ अंदर जो देख पा रहे हैं ये दोनों बारह नंबर खोलना पड़ेगा। उसके बाद ये कूलिंग कॉइल यानी एक्सटेंशन वाल के पास का जॉइंट दोनों दस नंबर खोल दिया हूँ और ये हिला के निकालेंगे, निकल जाएगा। थोड़ा जाम है अभी, एक हाथ से ताकत नहीं मिल रहा है इसकी वजह से नहीं निकल रहा है, तो निकल जाएगा। ताकत लगा रहा हूँ, निकल नहीं रहा है क्योंकि एक हाथ से ताकत नहीं निकल रहा है, दोनों साइड से कटा के निकालना पड़ेगा इसको। तो चलो फिर इसको मैं बाद में निकालता हूँ। और ये वाला हीटर का पाइप दोनों निकालना पड़ेगा। और जैसा कि देख पा रहे, चलो फिर अंदर चलो। जैसा कि बाहर मैंने आपको दिखाया क्या क्या खोला, अंदर तो मेरा पहले से खुला ही हुआ खुला हुआ था। तो चलो फिर मैं इसको पलटी मारता हूँ, पलटी मार के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं डैशबोर्ड फाइनली खुल गई है अपनी।
निकाल दिया हूँ। ये रही जो कि ये हीटर कॉइल है और ये रही कूलिंग कॉइल। तो चलो ये सब स्क्रू मैं खोलता हूँ इसका डक्ट का। फिर सबसे पहले मैं आपको नया वाला कूलिंग कॉइल, इवापोरेटर कॉइल दिखा देता हूँ, फिर आगे मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं ये रही Hyundai का जेन्युइन पार्ट है, जैसा कि देख पा रहे हैं। और सबसे पहले आप प्राइस देख लीजिए, छब्बीस सौ चौंसठ रुपये का है, जेन्युइन पार्ट है, Hyundai की ओरिजिनल पार्ट है। तो मैं आपको कूलिंग कॉइल भी दिखा देता हूँ। ये रही कूलिंग कॉइल नया वाला। तो जूना वाला मैं खोल के रखा हूँ इधर, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो इसको निकाल देता हूँ। जूना वाला देख रहे हैं इधर से लीक हो गया, गीला हो गया, यानी ये दिखता नहीं है लीक, बहुत माइनर रहता है। तो लीक होने के बाद ये सूख जाता है, सूख के फिर दिखता नहीं है अपने को। काफ़ी टाइम हो गया ये गाड़ी का, मतलब गैस एसी ना चाल रनिंग, यानी एसी बंद होके काफ़ी टाइम हो गया, इसकी वजह से दिख नहीं रहा है। इधर से हुआ था लीक, देख पा रहे हैं। वैसे भी मट्टी वगैरह एल्युमिनियम पार्ट में मट्टी वगैरह बैठता है तो सरने को आता ही है। तो इसमें और ये ये वाला कूलिंग कॉइल में ये वाला पाइप का थोड़ा अल्ट्रेशन है, इसमें थोड़ा यहीं से एल बना दिया है, धीरे धीरे बैंड करके इसको इधर लाया है, लेकिन इसको डायरेक्ट ही बैंड कर दिया है तो बैठ जाएगा। तो चलो फिर मैं इसको बैठाता हूँ, बैठा करके आगे आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कूलिंग कॉइल इसमें बैठा करके आगे दिखाता हूँ फिर आपको मैं। तो जैसा कि देख पा रहे हैं प्रॉपर जैसा खोला था वैसा ही बैठ गया, कोई अड़चन नहीं हुआ अपना। जूनी वाली इधर है, नई वाली फिटिंग कर चुका हूँ प्रॉपर तरीके से। पहले हीटर कॉइल निकलेगा फिर कूलिंग कॉइल निकलता है। तो चलो फिर मैं सब फाइनली फिटिंग करके फिर आगे दिखाता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली प्रॉपर तरीके से पूरा फिट हो चुका है, देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से फिट हो गया। जूनी वाली इवापोरेटर कॉइल यहाँ है। तो चलो फिर मैं ये डैशबोर्ड को बॉडी में यानी कार के अंदर डालता हूँ, इसके जगह पे डाल के फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं डैशबोर्ड में डाल दिया हूँ। अब चलो फाइनली सब प्रॉपर तरीके से फिट करता हूँ, फिर आगे आपको दिखाता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली मैं ये सब फिट कर चुका हूँ। इतना जैसा कि देख पा रहे हैं इतना सब कुछ फिट हो गया। तो चलो फिर अंदर का प्रॉपर तरीके से पूरा फाइनल फिट करके फिर आगे मैं आपको दिखाता हूँ। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली पूरी गाड़ी फिट हो चुकी, मेरा अंदर बाहर जो भी जो कुछ भी खोला गया था सब फिट हो चुका प्रॉपर तरीके से। तो चलो फिर मैं इसमें सिर्फ बैटरी की वायर लगाना बाकी रह गया और गैस चार्जिंग करना बाकी रह गया। तो ये सब चीज़ करके मैं डायरेक्ट कूलिंग टेम्परेचर में आपको लेके आता हूँ। तो चलो फिर मैं गैस चार्जिंग वगैरह करके डायरेक्ट गाड़ी के अंदर चालू करके कूलिंग टेम्परेचर दिखाऊंगा, क्योंकि गैस चार्जिंग का प्रोसेस मैं पिछले वीडियो में बना चुका हूं, वहां जाके देख सकते हैं कैसे गैस चार्जिंग किया जाता है। तो चलो फिर अपना काम करने चलते हैं हम। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि देख पा रहे हैं फाइनली मैं गाड़ी के अंदर आ चुका हूं और गाड़ी चालू पोजीशन में है अभी। जैसा कि देख पा रहे हैं बैटरी के वायर वगैरह सब लगा दिया हूं, सब प्रॉपर तरीके से फिट कर दिया हूं और मैंने जो कुछ भी खोला गया था सब प्रॉपर तरीके से फिट हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और मैं गाड़ी बाहर लिया हूँ, इसकी वजह से क्लियरिटी थोड़ा अलग दिख रही है। तो जैसा कि देख पा रहे हैं, ये सबसे पहले आउटसाइड का टेम्परेचर देख लीजिए, थर्टी फोर डिग्री सेंटीग्रेड है और एसी मेरा ऑन है। और कूलिंग टेम्परेचर आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसा कि देख पा रहे हैं फोर पॉइंट सेवन पे आ चुका है कूलिंग, सॉरी हाँ फोर पॉइंट सिक्स पे आया, सेवन अभी सिक्स पे आ चुका वापस से। देख पा रहे हैं कूलिंग टेम्परेचर प्रॉपर हो रहा है, यानी कूलिंग की कैपेसिटी जो है इसकी प्रॉपर हो रही है। अब इसमें मैं हीटर हाई कर रहा हूँ, जैसा कि देख पा रहे हैं हीटर हाई कर रहा हूँ, हीटर हाई हो चुकी है अपनी। और हीटिंग टेम्परेचर देख लेते हैं, जैसा कि देख पा रहे हैं हीटिंग टेम्परेचर बढ़ रहा है अपना। तो थोड़ी देर वीडियो होल्ड करता हूँ, एसी चालू है मेरा, फिर भी हीटिंग टेम्परेचर आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एसी चालू पे भी हीटिंग टेम्परेचर आना चाहिए, तभी आपका हीटिंग सिस्टम प्रॉपर काम कर रहा है। जैसा कि देख पा रहे हैं थर्टी वन पे आ चुका। मैं फ्लैश जरा ऑफ कर देता हूँ। फोर्टी वन पे आ चुका, फोर्टी टू पे आ चुका, अभी फोर्टी थ्री, यानी अभी भी बढ़ रहा है, यानी इसका सभी सिस्टम जो है ना प्रॉपर चल रहा है। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको दिखाया गाड़ी की डैशबोर्ड पूरी खोल के फिटिंग करके भी दिखाया, ये सब चीज़ें सिर्फ मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि चीज़ें आपको समझ में आए कि क्या हो रहा है, क्या होने से क्या होता है। तो सबसे पहले मैं इसमें एसी एसी कस्टमर जब लेके आई मेरे पास तो एसी चालू नहीं हो रहा था, तो इसमें सबसे पहले मैंने गैस चेक किया तो गैस नहीं था। तो जब गैस नहीं था तो इसमें नाइट्रो नाइट्रोजन इंसर्ट किया। नाइट्रोजन इंसर्ट करने के बाद देखा कि इसमें एवापोरेटर कॉइल जो डैशबोर्ड के अंदर फिट रहती है वो लीक हो गया। तो इस वजह से मैंने इसका डैशबोर्ड खोला और हीट कूलिंग कॉइल रिप्लेस किया और रिप्लेस करके अभी प्रॉपर हो चुकी है। तो हेलो दोस्तों, आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले। लाइक कमेंट सब्सक्राइब करेंगे तभी मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा तो अच्छी तरीके से बनाने की कोशिश करूंगा। तो चलो फिर जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।